राजे के बाद सल्मान खान की आने वाली फिल्मों के विलिन भी किसी हीरो से कम नहीं होगी क्योंकि अब सल्मान खान ने अपनी फिल्मों के विलिन के लिए कर दिया है बड़ा एलान किया है एक बड़ा काम जी हाँ, सल्मान की आने वाली फिल्मों में किस तरह का होगा, विलन का किरदार और कौन होगा यह चलिए आपको बताते हैं Hello everyone, welcome to film video, मैं हूँ नित्यांशी और लेकर आए हूँ आपके लिए सल्मान खान की आने वाली फिल्मों के विलन से जुड़ी एक exciting ख़बर लेकिन इससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइगन को जरूर हिट करें और अगर आप चाहें तो मुझे भी मेरे इंस्टेग्राम अकाउंट आंकर नित्यांशी पर फॉलो कर सकते हैं तो दोस्तों चाहे वो प्रकाश राज हो Wanted और दबंग 2 में दबंग 3 में किच्चा सुदीप हो दबंग 1 में सोनु सूध हो राधे में रंदीप हूडा गौतम गुलाटी जैसे स्टार्स हो या फिर अब सल्मान खान की आने वाली फिल्म टाइगर 3 के विलन हो सल्मान खान की फिल्म का हर विलन उनके किरदार के मताविक मुकाबले उतना ही तगड़ा और स्ट्रॉं होता है आपको बता दें कि ताइगर 3 में पाकिस्तानी एजिंट की भूमिका निभाते हुए नजर आने वाले हैं इंडस्ट्री के रुमैंस मास्टर चॉकलिट बॉई इमरान हाश्मी जी हाँ इमरान हाश्मी सल्मान खान के ओपोजिट विलन का किरदार निभाते हुए नजर आने वाले हैं टाइगर 3 में और एक पाकिस्तानी एजिंट की भूमिका निभाएगे जी हाँ और बिलकुल सोनु सूध ने जिस तरह से दबग में शर्टलिस होकर सल्मान खान के सामने उन्हें तगडी फाइट दी थी बिल्कुर उसी तरह से आप इमरान हार्शमी को भी शर्टलिस होकर सलमान खान के साथ fight sequence करते हुए जबरदस section करते हुए देखेंगे Tiger 3 ने जी हाँ अगर सूत्रों की माने तो इमरान ने ऐसा समर्पन भाव से Tiger 3 के लिए किया है इस फिल्म में वो six pack abs में भी नजर आने वाले हैं सलमान के साथ साथ उनका भी फिल्म में shirtless fight sequence दिखाया जाएगा जो फिल्म के director है मनीश शर्मा जो की वायरेफ के बहुत ही popular director है वो जो है वो story पर अंकुर और अक्षद का साथ जो है उनको मिला है उनकी जो writers है और writing team का भी यही मानना था कि सलमान के सामने इमरान हाश्मी का किरदार जो है वो फी का नजर नहीं आना चाहिए इसलिए इमरान को भी एक तगड़ा किरदार दिया गया है अब क्या सूचते हैं आप क्या लगता है आपको कि आमरान हाश्मी और सल्मान खान आमने सामने किस तरह से नज़र आएंगे कमेंट जरूर करें